Hi guys, what's up? I hope you all are doing great. Mommy Talkie के एक और नए वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है. Well, दोस्तों, अगर आप मेरे चानल पे पहली बार आ रहे हैं, तो जल्दी से खुद को इंट्रिडूस कर देती हूँ. मेरे नाम अमरता है, और मैं वीडियो बनाती हूँ इस प्रॉडेक्ट के बार में डीटेल में बात करते हैं. So, दोस्तों, यह जो प्रॉडेक्ट है, वो दो साल की एक्सपाइरी के साथ आता है. Well, यह क्लीनिकली टेस्टेट प्रॉडेक्ट है, मतलब अप्रूफ प्रॉडेक्ट है, यह जो प्रॉडेक्ट है, काफी अच्छा रिजल्ट देता है. तो आए इसके इंग्रीटेंट के बार में बात करते हैं. सबसे पहला जो इंग्रीटेंट है, इसमें है अल्मन ओल. एल्मन ओल हम सबको पता है, वह अगर आपके बेबी के स्किन के कसी भी डिलेटेट स्टेट में हो, तो वह आपको बेबी के स्कीन आपके बातले पैर उसके ऑनुद के आउसले के बार्याहि, आए उसके बात कर लेते है. और इसमें anti-inflammatory properties है जैसे कि अगर कई बार बजों के स्कीन वे आप देखेंगे swelling हो जाती है तो almond oil होने के वज़े से swelling में काफी helpful माना गया है और साथी साथ दोस्तों अगर आपके baby का skin जो है वो sensitive है तो sensitive skin के लिए भी प्रोड़क्ट जो है वो काफी helpful माना गया है overall almond oil जो है वो skin की complexion को या फिर skin की tone को increase करने का काम करता है skin को moisturize रखने का काम करता है और साथी साथ skin को hydrate रखने का काम करता है and almond oil की एक और properties है जैसे कि for example अगर बच्चों का skin जो होता है कई बार सोर हो जाता है यह redness हो जाती है यह rashes हो जाती तो उसमें भी almond oil जो है वो काफी helpful माना गया है almond oil में vitamin A है and vitamin E है well vitamin E आपको पता है कि अगर कोई भी अगर आप देखेंगे market में जो products available होती है अगर vitamin E है तो वो आपके baby के skin के लिए absolutely perfect है well next property इसमें है कि इसमें olive oil है, olive oil में बच्चों के skin के लिए काफी healthy माना जाता है olive oil में vitamin K होता है and vitamin E होता है again क्यूंकि इसमें vitamin E है then बच्चों के skin के लिए काफी अच्छा है olive oil में antioxidant properties होती है साथी-साथी इसमें को again moisturize रगता है, dryness को हटाता है दोस्तों next property इसमें available है इसमें यश्टी मदू जिसको हम बहुत सारे लोग मुलेठी के नाम से भी जानते हैं वेल यह भी ingredient जो है इसमें काफी helpful माना जाते है क्योंकि वो skin के लिए overall बचों की body के लिए skin के लिए hair के लिए बहुत ज़्यादा जो है dryness है या फिर itchiness है कई आप देखेंगे बचों के skin में काफी redness हो जाती है dead skin हो जाता है तो उन सब को भी हटाने का काम मुलेठी करता है I mean बहुत ही herbal properties है उसमें medicinal properties है बचों के skin के लिए बहुत ही ज़्यादा helpful माना जाते है दोस्तों next properties इसमें अवेलिबल है इसमें country mellow है country mellow को बहुत सारे लोग सीधा के नाम से भी जानते है वो भी एक तरीके का herb है जो कि बचों के skin के लिए काफी helpful माना गया है इस herb को भी बहुत सारे ayurvedic medicines में जो है वो यूस किया जाता है 100% herb है उसमें कोई भी आरट chemicals नहीं है दोस्तों next ingredient इसमें अवेलिबल है इसमें गुदूची है गुदूची भी एक तरीकी का ऐसा herb है जिसमें antiviral properties होती है आमीन बैक्टिरिया से fight करने का काम करता है अगीन यह भी आपके बचों के skin के लिए बहुत जादा helpful माना गया है यह property भी बचों के skin को light करने का काम करता है और साथी साथ बचों के skin में glow लाने का काम करता है क्योंकि बहुत सारे सवाल हमें आते हैं कि क्या हम बेबी रोशिन बचों के face पे use कर सकते हैं यह साप इस प्रड़ेक्ट को बचों के face पे भी use कर सकते हैं उसमें कोई हाम नहीं है इन फैक्ट बचों के skin लिए हैं काफी अच्छा है अगर आप बच्चों को नहलाने के बाद इस product को यूज करेंगे तो इस product का best result आएगा आपको इस product का texture दिखा देती हूँ तो texture में भी ये जो product है वो हल्का सा creamy है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं और बहुत ही छोड़ी से quantity में अगर आप यूज करेंगे तो आसानी से जो product है वो apply हो जाता है तो दोस्तो ये था आज को वीडियो हिमालेया कमपनी के baby lotion के बारे में वेल हम भी personally ये जो lotion है वो हमारे बेटे आयांश के लिए use करें last couple of months से अभी तक आयांश को skin से related कोई भी problem जो है वो नहीं आई है इस product को मैं big thumbs up दूँगी इसमें कोई added chemicals नहीं है जो की best part है and then इसमें herbs ये जो की again best part है तो दोस्तो अगर आपको ये product खरीदना हो तो इसका link ना आपको description box में दे दूँगी आप वहाँ से ले सकते हैं and दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहें तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लेज़ें सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन पर लाइकन को ज़रूर प्रेस कर देज़ेगा ताकि future updates आपको मिल जाए and अगर आपको आज को वीडियो इंफोमेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करना मत बूलेगा दोस्तो इसे के साथ मैं अम रता आज को वीडियो खत्म करती हूं और मैं मिलते हूं आपको अपने अगले वीडियो में कुछ नए इंफोमेशन एंटिपस के साथ तब तक के लिए दोस्तों, happy parenting and bye-bye!